हलो दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे आटो सेक्टर के कुछ स्टॉक्स के बारे में और अगर आप कोई डिमैट अकाउंट ओपन करना साहते हैं तो कोटक सिक्योरिटी इस आपको ओफर कर रहा है जीरो ब्रोकरेज और और इंट्राडेट ट्रेड्स सो लिंक डेस्क्रिप्शन में अगर आप चाहे तो लिंक पे जाके अकाउंट ओपन कर सकते हैं अब चलते हं इस टॉक की तरफ लेकिन उसके पहले एक बार निफ्ती के हाल जान लेते हैं 50 दे मुविंग ऐसके नी चीका है 26 दे मुविंग ऐसको नीचे आ चुका है सूपर ट्रेंड पर रेजिस्ट हुआ था कल के दिन में मैंने वीडियो बनाई थी उसमें मैंने कहा था कि यहां से सौ से 200 पॉइंट का करेक्शन हो सकता है और यह जो प्रीवियस यहां पे लो बना था 14,470,480 के पास वहां तक आज यह काउंटर जा के आया है सो यह एक सपोर्ट लिया जरूर है यहां पे अब देखने वाली बात होगी कि यह सपोर्ट मेंटेन कर पाता है या नहीं कि इसके नीचे आजाता है अगर यह इसके नीचे आता है तो जरूर फिर और थोड़ा करेक्शन देखने को मिलेगा 500 से 800 पॉइंट उसके बाद और लेकिन अगर यहां पे सपोर्ट लेता है और रिवर्स होता है तो काफी बढ़िया पॉजिटिव मूव देखने को मिल सकता है एक बार यह वाले लेवल्स क्रॉस कर दिये उसके बाद और एक अच्छा खास अपसाइड निफ्टी में देखने को मिल सकता है अब चलते हैं अ देली चार्ट है वो सुपर टेंड़ चुका एंगेटिव आज की दिन काफी भारी गिरावाट देखने को मिली है कि मूविंग आवरेज 50-day मूविंग आवरेज हो चुका है नेगेटिव 26-day 26-day moving average हो चुका है नेगेटिव आरे साय चुका है काफी नीचे मुझे यह लग नीचे अगर जाता है तो फिर avoid कीजे लेकिन फिलाल के लिए मुझे लग रहा है कि यहां से और नीचे ही जाएना चाहिए क्योंकि सूपर्टेंड हो चुका है नेगेटिव आरे साइ काफी नीचे है तो हो सकता है छोटा मोटा एक upside देखने को मिले लेकिन उसके बाद दुब गाडिया अब scrap हो जाएगी और फिर नए गाडिया लोगों को लेनी पड़ेगी लेकिन उस news का उतना ज्यादा effect देखने को नहीं मिला market में काफी ज्यादा correction देखने को मिला है हर एक auto sector के stocks में और यहां पर आप देख सकते हैं उपर की तरफ 138 तक गया तो और फिर से नीच कोटा उपर नीचे जा सकता है लेकिन अगर आप long position बनानी कोशिश कर रहे हैं तो थोड़ा wait कीजिए अगला जो stock है वो है मारूती मारूती भी आप यहां पर देखिए 8255 तक गया था और अभी 7108 के पास trade कर रहा है एक downside चालू हो गया है यहां पर super trend negative है moving average दोनों negative है और RSIB अभी trade कर रहा है 43 के पास सो कोई positive momentum नजर नहीं आ रहा है भलेग news कितनी भी अच्छी हो companies के लिए लेकिन यहां पर आप देखेंगे एक downside momentum चला रहा है तो auto sector सब electric vehicle कह रहे हैं फाइदा होगा ये होगा वोगा बट नजर ऐसा नहीं आ रहा है जो upside देखना था वो already यहां पर दिख चुका है अभी वापस नीचे के तरफ जा रहा है थोड़ा weight कीजे consolidation होने दीजे उसके बाद add कीजे जल्द बाजी में उपर के rate में buy मत कर लिजेगा नीचे में 6800 के पास अगर आता है तो वहाँ पे छोटी quantity आप add कर सकते हैं उसके नीचे अगर जाता है तो फिर 6400 का range देखने को मिल सकता है मारूती में अगला जो stock है वो है आईशर मोटर्स आईशर मोटर्स में भी कोई ज़्यादा positive moment नजर नहीं आ रही है यहाँ पे आप देख सकते हैं double top बनाया है and उसके बाद reverse हो चुका है 3000 के पास गया था अभी 2660 पे trade कर रहा है यह एक point है जहां से reverse हो चुका है already दो बार so यह एक resistance था और यहाँ पे दुबारा resist होके अब most likely यहाँ से नीचे जाना चाहिए so थोड़ा बेट कीजिए अगर यह breach होता है तब एक upside देखने को मिलेगा उसके पहले नहीं मिलेगा नीचे के लेवल में अगर 2500 के आसपस आता है तो एक buying कर सकते हैं आईशार मोटर्स में वरना फिलाल रहने दीजे काफी जादा उपर है RSI B 50 के पास है so मुझे लग रहा है यहाँ से थोड़ा नीचे ही जाना चाहिए आईशार मोटर्स अगला जो स्टॉक है वो है महिंद्रा यह अकेला एक ऐसा स्टॉक है जिसमें थोड़ी positive momentum नजर आ रही है आज के दिन में काफी strength बनाए रखा है इस counter ने and long term अगर आप देखेंगे तो इस counter में आप देखे एक positive momentum है super trend अभी भी positive है moving average के उपर है 50 day moving average के 26 day moving average नीचे आ चुका है लेकिन काफी अच्छा एक momentum बनाया हुआ है नीचे में अगर आप stop loss रखना चाहिए 804 रुपे का stop loss रख सकते है महिंद्रा में अगर आपने buy किया हुआ है तो hold कीजिए और यह जो trend line चला रहा है एक बार इसके उपर अगर जाता है तो यहां से काफी अच्छा है एक upside देखने को मिल सकता है महिंद्रा और महिंद्रा में Tata Motors के बारे में कल मैंने वीडियो बनाई थी फिर से एक बार review कर लेते हैं Tata Motors क्या कहता है उसके बारे में भी देख लेते है So Tata Motors कल के दिन में यहां पर Super trend negative हो चुका था लेकिन आज जो closing दी है वो कल के closing से उपर दी है So यह एक positive point है But फिर भी 300 का stop loss जरूर रखे 300 के नीचे अगर जाता है तो दुबारा एक correction देखने को मिल सकता है अगर आपने hold किया हुआ है 300 के levels पे नजर रखे उसके नीचे गया तो थोड़ा बेच दीजे यहां से अगर reverse होगा तो उपर की तरफ दुबारा 340 के range में देखने को मिल सकता है Tata Motors बड़ मार्केट का जिस तरीके से हाल है हो सकता है यहां से थोड़ी और मंदी देखने को मिले यह था पांच आटो स्टॉक के बारे में आई होप इस वीडियो में आपको थोड़ा हेल्प हुआ होगा और अगर वीडियो पसंद आया हो तो जरूर सब्सक्राइब करें थैंक्स वर वाचिंग दिस वीडियो